नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम Simplification चैप्टर के बोडमास टॉपिक को समझेंगे, साथ ही साथ कुछ ऐसे प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो अक्सर हम पर गलत हो जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं बोडमास को। बोडमास शब्द में जो ये छह अल्फ़ाबेट दे रखे हैं, इन छह अल्फ़ाबेटों का अलग-अलग मतलब होता है। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं बोडमास को। सबसे पहले हम वर्टिकली लिख लेते हैं। अब देखते हैं कि प्रत्येक अल्फ़ाबेट का क्या अर्थ होता है। सबसे पहले देखते हैं बी को। बी फॉर होता है ब्रैकेट, ब्रैकेट यानी कोष्टक। कोष्टक भी दोस्तों हम यहाँ चार प्रकार के मानेंगे। पहला होता है रेखीय कोष्टक, इसे विनकुलम या बार बोलते हैं। दूसरा होता है छोटा ब्रैकेट, छोटा कोष्टक, इसे हम इंग्लिश में राउंड ब्रैकेट बोलते हैं। तीसरा होता है मझला कोष्टक, यानी इंग्लिश में इसे हम करली ब्रैकेट बोलते हैं। और चौथा होता है बड़ा कोष्टक, इसे हम इंग्लिश में स्क्वायर ब्रैकेट बोलते हैं। तो दोस्तों इसी सीक्वेंस में इसे सॉल्व करते हैं, यानी पहले हम बार को सॉल्व करेंगे, फिर छोटे कोष्टक को सॉल्व करेंगे, उसके बाद मझले कोष्टक को सॉल्व करेंगे, फिर हम अंत में बड़े ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब देखते हैं ओ को। ओ फोर दोस्तों होता है ऑफ, ऑफ यानी का। का का अर्थ भी हम सवाल लगाएंगे तब समझेंगे। का का अर्थ भी गुणा ही होता है। सवालों में हम समझेंगे कि इसका यूज कैसे होता है। फिर आता है डी। डी फोर दोस्तों होता है डिवाइजन, डिवाइजन यानी भाग। नेक्स्ट है एम। एम फोर होता है मल्टीप्लिकेशन यानी गुणा। फिर आता है ए। ए का मतलब होता है एडिशन यानी जोड़, और एस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन यानी घटाना। तो दोस्तों ये था बोडमास का अर्थ। अब दोस्तों इस बोडमास में हमें याद क्या रखना है? दोस्तों बोडमास में हमें इस सीक्वेंस को याद रखना है, यानी हमें इतना याद रखना है कि सबसे पहले हम ब्रैकेट को करेंगे, और ब्रैकेट में भी दोस्तों इन चारों ब्रैकेट में जो पहले ब्रैकेट आया है उसी को सॉल्व करेंगे। फिर हम का को सॉल्व करेंगे, का के बाद भाग को सॉल्व करेंगे, भाग के बाद गुणा को, और गुणा के बाद प्लस को, प्लस के बाद माइनस को। दोस्तों यही क्रम हमें याद रखना है, यही क्रम हमें सवालों को सॉल्व करने में मदद करेगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने बोर्ड पर और देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ प्रश्नों को। तरफ देखते हैं पहले सवाल को। पहले सवाल में दोस्तों हमें दे रखा है भाग दे रखा है, गुणा दे रखा है और प्लस दे रखा है और माइनस दे रखा है। दोस्तों हमने बोडमास को पढ़ रखा है। बोडमास के हिसाब से पहले हम क्या करेंगे, बोडमास में पहले बी आता है यानी पहले ब्रैकेट आता है, तो ब्रैकेट तो इस सवाल में दिया नहीं गया है। फिर आता है ओ यानी ऑफ भी यानी दे रखा है। फिर आता है डिवाइजन यानी भाग, भाग दोस्तों यहाँ दे रखा है, इन दो संख्याओं के बीच में भाग दे रखा है, यानी चार का भाग देना है हमें बारह में। तो दोस्तों हम देते हैं चार का पाड़ा पढ़ेंगे, बारह आ जाए, चार तीन बारह, यानी थ्री बार चला गया। अब बचा हुआ गुणा बचा है और प्लस फोर बचा है, माइनस सिक्स बचा है। दोस्तों आगे हम करेंगे, अब बोडमास में आता है गुणा, तो हम गुणा को करेंगे, दो तिया छः प्लस बचा दोस्तों फोर और माइनस सिक्स। बोडमास के हिसाब से दोस्तों अब हमें करना है प्लस को, यानी छः और चार को जोड़ना है, तो छः चार होते हैं दस, दस में से दोस्तों जाएंगे छः, तो आंसर आ जाएगा हमारा चार, यानी इस सवाल का आंसर आ गया चार। बस दोस्तों बोडमास के रूल को हमें फॉलो करना है, बोडमास में जिस प्रकार से सवाल को दे रखा है उसी प्रकार से हम करेंगे। चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो अगला सवाल दे रखा है हमें, इसमें दोस्तों हमें का भी दे रखा है, यानी बोडमास में हमने पढ़ा है सबसे पहले क्या करते हैं, ब्रैकेट क्यों करते हैं, तो ब्रैकेट तो इस सवाल में है नहीं। फिर आता है वहाँ ऑफ, ऑफ यानी का, इंग्लिश में सवाल अगर लिखा होगा तो ऑफ लिखा होगा और हिंदी में लिखा होगा तो का लिखा होगा। तो दोस्तों बोडमास में ब्रैकेट के बाद का आता है, यानी हमें का इसमें सॉल्व करना है, ब्रैकेट तो है नहीं, तो का को हम सॉल्व करेंगे। दोस्तों का का मतलब गुना होता है, बस आप गलती ये मत करना कि इस का की जगह गुना मत लगाना, सीधा सीधा आप इसे गुना करेंगे। तो आठ का गुना करना है हमें दस में, आठ का पड़ा दस बार पढ़ेंगे तो आठ दही अस्सी हो जाएंगे। बस दोस्तों हमें अस्सी लिखने हैं। बचा है दोस्तों अब भाग, तो भाग हमें लिख देना है गुणे टू और प्लस थ्री। दोस्तों अब बोडमास के रूल से भाग का नंबर आया तो हम भाग करेंगे, चार का भाग देना है हमें अस्सी में, यानी चार दूनी आठ, बीस बार चला जाएगा चार का भाग अस्सी में। बचा दोस्तों अब गुणा, गुणा के बाद दो है, प्लस है, थ्री है। बस दोस्तों आगे हम करेंगे, अब करना है हमें गुणा, दो का गुणा करना है बीस में, यानी दो का पाड़ा या बीस का पाड़ा दो बार पढ़ना है, तो बीस दूनी होते हैं चालीस और प्लस दोस्तों थ्री। अब चालीस और तीन को जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा तैंतालीस, यानी इस सवाल का आंसर तैंतालीस हो जाएगा। इस सवाल में दोस्तों आपको एक ही चीज़ याद रखनी है कि का हम पहले करते हैं भाग से और का की जगह गुणा नहीं लगाते हैं, अगर गुणा लगा देंगे तो सवाल गलत हो जाता है। सीधा सीधा हम गुणा करेंगे तो हम पहले सॉल्व करेंगे। चलिए दोस्तों अगला सवाल रहा ये। इस सवाल में दोस्तों हमें ब्रैकेट भी दे रखा है, का भी दे रखा है और भाग भी दे रखा है। बोडमास के रूल से पहले दोस्तों हम इसे करते हैं रेखीय ब्रैकेट को, तो चलिए करेंगे इस रेखीय ब्रैकेट को। दोस्तों और सवाल जो है वो एज it is लिख देंगे का। अब देखिए दोस्तों यहाँ ब्रैकेट चढ़ा है तो इन संख्याओं को हम पहले जोड़ेंगे क्योंकि ये जो है वार चढ़ा है, विनकुलम चढ़ा है, तो चार और दो हो जाएंगे दोस्तों छः। बस बोडमास के रूल को फॉलो करना है और सवाल को आगे करना है। अब दोस्तों क्या करना है हमें, बोडमास के रूल से पहले हम का करते हैं, उसके बाद ही हम भाग को करेंगे। तो का करेंगे, का का मतलब दोस्तों होता है गुना, यानी छः का गुणा करना है हमें तीन में, तो सिक्स थ्री जा एटीन होते हैं। दोस्तों ये अठारह, ये एज it is लिखिए, और इन इस संख्या और इस संख्या का गुणा करेंगे तो छः तिया अठारह, ये वाले अठारह ये लिखे। अब दोस्तों हमें क्या करना है, भाग करना है, अठारह का भाग देना है अठारह में, तो अठारह का भाग हम अठारह में देंगे तो आंसर आ जाएगा एक, एक बार जाएगा, यानी इस सवाल का आंसर आ जाएगा दोस्तों एक। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला सवाल है ये सवाल नंबर फोर। चलिए दोस्तों इसे हम कैसे करेंगे। दोस्तों इसे इसमें सारे ब्रैकेट दे रखे हैं, राउंड ब्रैकेट भी है, करली ब्रैकेट भी है और बड़ा ब्रैकेट भी है। तो बोडमास के रूल से दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना है, इस छोटे ब्रैकेट को करना है, यानी छोटे ब्रैकेट में जो जो चीज़ें दे रखी हैं उन्हें हमें पहले सॉल्व करना है। तो दोस्तों यहाँ ध्यान देंगे हम कि यहाँ हमें क्या क्या करना है, यहाँ हमें माइनस की संख्याएं जोड़नी है, यानी माइनस के पाँच हैं और माइनस के दो हैं, तो इन माइनस के पाँच और माइनस के दो को जोड़ लेंगे, यानी माइनस पाँच माइनस दो हो जाएंगे माइनस के सात और दस हो जाएंगे दोस्तों प्लस के। चलिए एक बार हम इसे लिख लेते हैं। तो पंद्रह माइनस बड़ा ब्रैकेट, फिर से पंद्रह minus curly bracket two plus, छोटे ब्रैकेट में दोस्तों आके रुक जाएंगे हम, दस ये लिखेंगे प्लस के, और पाँच और दो ये दोनों संख्याओं के जो चिन्ह हैं वो सेम है, तो ये जुड़ जाएंगे, पाँच और दो हो जाएंगे माइनस के सेवन। तो बस दोस्तों अब हम दस में से इस सात को घटा देंगे तो दस प्लस के हैं, सात घट जाएंगे तो तीन बचेंगे हमारे पास प्लस के, यानी छोटे ब्रैकेट में तीन आ जाएंगे। चलिए हम आगे करते हैं। दोस्तों अभी हम सवालों को सीख रहे हैं इसलिए इतना टाइम इन सवालों में लगा रहे हैं। इन सवालों को दोस्तों हमें बहुत ही कम समय में करना है, शॉर्ट में। दस में से सात के दोस्तों बचेंगे यहाँ पे तीन, तीन। जब भी दोस्तों कोई एक संख्या बचती है तो हम ब्रैकेट को नहीं लगाते, जैसे यहाँ ब्रैकेट लगा भी सकते हैं और न चाहें तो ना भी लगा सकते हैं, तो यहाँ इस ब्रैकेट का कोई मतलब नहीं है। हम यहाँ पे तीन लिखेंगे, करली ब्रैकेट और ये बड़ा ब्रैकेट। अब दोस्तों छोटा ब्रैकेट हमारा खत्म हो गया, अब आया मझले ब्रैकेट का नंबर, यानी करली ब्रैकेट का नंबर। तो करली ब्रैकेट में दोस्तों क्या है, प्लस है, यानी दो और तीन को हमें जोड़ना है। तो चलिए हम जोड़ देते हैं, पंद्रह as it is, curly bracket लगाएंगे, दो और तीन हो जाएंगे पाँच। दोस्तों इस करली ब्रैकेट का अब कोई मतलब नहीं रहा, हम इसे हटा भी सकते हैं। तो एक संख्या आ गई इसलिए पंद्रह लिखेंगे। और अब दोस्तों हमें बड़े ब्रैकेट को सॉल्व करना है, इस पंद्रह में से ये पाँच हमें घटाने हैं, क्योंकि इस ब्रैकेट का कोई मतलब नहीं है। पंद्रह में से पाँच जाएंगे दोस्तों, बच जाएंगे दस।
दोस्तों अब इस ब्रैकेट को भी हमें हटाना है, यानी पंद्रह में से दस जाएंगे तो आंसर आ जाएगा दोस्तों पाँच, यानी इस सवाल का आंसर जो है पाँच है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल रहा हमारा ये, यानी सवाल नंबर फाइव। दोस्तों इस सवाल में भी हम बोडमास को देखेंगे। बोडमास में सबसे पहले हम क्या करते हैं, ब्रैकेट, और ब्रैकेट में भी दोस्तों कौन से ब्रैकेट को पहले करते हैं हम, तो रेखीय ब्रैकेट को पहले करते हैं, और इस सवाल में रेखीय ब्रैकेट भी हमें दे रखा है। तो सबसे पहले हम रेखीय ब्रैकेट में पहुंचेंगे, यानी यहाँ पे, यहाँ दोस्तों हम आठ में से पाँच कटाएंगे। ध्यान रहे दोस्तों इस सवाल में जो आठ हैं ये माइनस के नहीं है, अभी ये ब्रैकेट के अंदर हैं, यानी इस ब्रैकेट, ये ब्रैकेट माना जाएगा दोस्तों। तो, तो आठ जो है प्लस के माने जाएंगे, अभी जब ब्रैकेट हट जाएगा तब माइनस आएगा। तो आठ में से हम पाँच को घटाएंगे, ना कि यहाँ आठ जोड़ेंगे। अगर ये ब्रैकेट ना होता तो आठ और पाँच जुड़ते, क्योंकि माइनस माइनस जुड़ जाते, लेकिन अभी यहाँ घटेंगे। आठ में से पाँच जाएंगे दोस्तों, क्या बचेगा हमारे पास, तीन बचेगा, यानी इसमें से तीन बचेगा और ये सेवन एज it is रहेगा, तो सेवन में से तीन जाएंगे। छोटे ब्रैकेट में दोस्तों हमें इतना मिल जाएगा। चलिए आगे हम अगली चीज़ जो है लिख ले रहे हैं, एज it is पचास minus curly bracket six into two, और इस ब्रैकेट में दोस्तों ये रहा, और ये करली ब्रैकेट क्लोज और बड़ा ब्रैकेट क्लोज। चलिए दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब इस सात में से तीन को घटा देंगे। तो दोस्तों सात में से तीन जाएगा तो हमारे पास बचेगा चार। अठारह divided by square bracket पचास minus curly bracket six into two, और दोस्तों यहाँ पे सात में से तीन जाएंगे तो बचेंगे हमारे पास चार, और ये करली ब्रैकेट और ये स्क्वायर ब्रैकेट। दोस्तों अब इस सवाल में हमें क्या करना है, यहाँ पे कोई हमें चिन्ह नहीं दे रखा है, यानी दो और चार के बीच में क्या संबंध होगा। तो दोस्तों एक चीज़ हमें याद रखनी है कि जहाँ पे चिन्ह ना दे रखा हो वहाँ पे होता है का, क्या होता है, का होता है, ना कि गुणा। हालांकि गुणा और का का एक ही मतलब होता है, लेकिन जहाँ पे कोई चिन्ह हो वहाँ पे हम का वाला गुणा समझेंगे। तो दो और का चार, या दोस्तों डायरेक्ट हम यहाँ गुणा भी कर सकते हैं। अभी हम सवालों को समझ रहे हैं इसलिए इन सवालों को ऐसे कर रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस करली ब्रैकेट में चार का पाड़ा दो बार पढ़ेंगे, यानी चार दूनी आठ, और आठ का पाड़ा फिर से छः बार, तो आठ छः अड़तालीस हो जाएगा। यानी इन तीनों संख्याओं का हमें क्या करना है, गुणा करना है। तो चार दूनी आठ और आठ छः अड़तालीस, इस ब्रैकेट में अड़तालीस आ जाएंगे। चलिए करते हैं इस ब्रैकेट को खत्म। स्क्वायर ब्रैकेट पचास माइनस, देखिए दोस्तों इसमें क्या आ गया, अड़तालीस आ गया, क्योंकि यहाँ का है, का का मतलब भी गुणा ही होता है, तो ये आ गया अड़तालीस। चलिए हमने क्या करली ब्रैकेट को कर दिया खत्म। अब देखते हैं अठारह डिवाइडेड बाई पचास में से अड़तालीस जाएंगे दोस्तों कितने बचेंगे, दो। ब्रैकेट की कोई आवश्यकता नहीं, अब दो बचे। अब दो का भाग देना है हमें अठारह में, तो दो का भाग देंगे अठारह में यानी टू नाइन जा एटीन होते हैं, तो नौ बार चला जाएगा। यही हमारा नौ इस सवाल का आंसर होगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है दोस्तों हमारा ये सवाल नंबर सिक्स। तो दोस्तों यहाँ हम क्या करेंगे, इस सवाल में दोस्तों सबसे पहले हमें छोटे ब्रैकेट को करना है, तो चलिए इस सवाल को हम कर लेते हैं। अड़तालीस डिवाइडेड बाई सिक्स, सेवन में से फाइव जाएंगे टू बचेंगे। दोस्तों यहाँ क्या बचा, टू। ऐसा सवाल अब हमारा हो गया। दोस्तों अभी हमने पिछले सवाल में डिस्कस किया था कि जहाँ पे कोई चिन्ह नहीं होता है वहाँ हम क्या लगाते हैं, वहाँ हम दोस्तों लगाते हैं का यानी गुना। तो गुना कौन सा, का वाला, ठीक है। चलिए तो यहाँ हम लिख देंगे का टू। तो अब दोस्तों सबसे पहले बोडमास के रूल से हम भाग को करेंगे या का को करेंगे, तो का को करेंगे। तो यानी भाग से पहले हमें करना है का को, यानी दो का पाड़ा पढ़ना है छः बार, यानी दो का छः में गुणा करना है, तो दो छः होते हैं बारह। तो दोस्तों यहाँ हो जाएंगे बारह। ध्यान रहे दोस्तों यहाँ पे का ही लगाना है जहाँ पे कोई चिन्ह नहीं होता है। अब देखो अगर दोस्तों यहाँ हम गुणा लगा लेते तो सवाल हमारा गलत हो जाता है, हम पहले भाग करते फिर गुणा करते, इसीलिए हम का को लगाते हैं, का पहले करते हैं। अब बारह का भाग दोस्तों देना है ना अड़तालीस में, तो बारह चौके अड़तालीस होते हैं, तो इस सवाल का आंसर आ जाएगा चार। बस दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल रहा हमारा ये सवाल नंबर सेवन। दोस्तों इस सवाल में काफ़ी लोग इस सवाल को गलत कर देते हैं कि इस सवाल में जो है हमें भाग ही भाग दे रखा है। अब इसमें हम ये नहीं समझ पाते हैं कि भाग हमें इधर से करना है या फिर इधर से करना है। तो दोस्तों हमेशा इस सवाल में हमें भाग जो है बाईं तरफ से करना है, यानी आठ का भाग पहले चौंसठ में देना है, ना कि दो का भाग पहले चार में। कुछ लोग क्या करते हैं, दो का भाग चार में देते हैं, फिर जो संख्या आती है उसका भाग आठ में देते हैं, फिर जो संख्या आती है उसका भाग चौंसठ में देते हैं। तो दोस्तों ये सवाल इस तरीके से नहीं होता है। इस सवाल को पहले हम यानी बाईं पक्ष से करेंगे तो आठ का भाग पहले चौंसठ में देंगे। अब आठ का भाग चौंसठ में देंगे, आठ का पाड़ा पढ़ेंगे यानी एट एट जा सिक्सटी फोर होते हैं, तो आठ बार जाएगा। दोस्तों इतना भाग हो चुका है। अब क्या बचा, डिवाइडेड बाई फोर और डिवाइडेड बाई टू। दोस्तों अब हम इस चार का भाग आठ में देंगे, चार दूनी आठ, टू और डिवाइडेड बाई टू, इतना भाग हो चुका है। अभी टू और बचे हैं, तो दो का भाग फिर से दो में देना है, टू वन जा टू, तो इस सवाल का आंसर आ जाएगा वन। अगर दोस्तों हम इधर से करते तो हमारा आंसर कुछ और होता जो कि गलत माना जाता। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल यानी सवाल नंबर एट ये रहा। इस सवाल में दोस्तों हम क्या करेंगे, इस ये सवाल भी हमारा पिछले सवाल जैसा है, लेकिन यहाँ पे पावर दे रखी है हमें। दोस्तों हमने एक चीज़ पढ़ी होगी, अगर घातांक और करड़ी वाला आपने चैप्टर पढ़ा है तो जब भी बेस समान होते हैं यानी आधार समान होते हैं तो गुणा में ये पावर क्या है, जुड़ जाती हैं और भाग में घट जाती हैं। तो दोस्तों पिछले सवाल में अभी हम डिस्कस कर चुके कि जब हमें भाग ही भाग मिलता है तो हम क्या करते हैं, इधर से करते हैं बाएं पक्ष से। तो इसका भाग पहले दोस्तों इसमें देना है। अब कैसे भाग देना है, हमने दोस्तों पढ़ रखा है कि भाग में जो है पावर घटती हैं, तो इस सत्रह में से दस पावर घट जाएंगी, तो दो पे पावर आ जाएंगे, सत्रह में से दस जाएंगे सेवन, यानी दो पे पावर कितने आ गए सेवन। अब दोस्तों बचा क्या, उसे लिख ले रहे हैं। चलिए अब फिर से हम इसका भाग इसमें देंगे। तो दोस्तों देखिए हम अभी पढ़ चुके हैं कि भाग में घातें घटती हैं, यानी सेवन में से थ्री जाएंगे तो टू पे पावर हो जाएंगे फोर दोस्तों। फिर बचा हुआ हम ये लिख देंगे। अब दोस्तों क्या करेंगे, अब फिर से हम भाग में घातें घटती हैं हमें पता है, तो फोर में से थ्री जाएंगे टू बचेंगे, यानी टू पे पावर आ जाएगा वन। अब वन दोस्तों टू ही रहेगा, यानी इस सवाल का आंसर आ जाएगा टू। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे आठ सवाल और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल हैं ये। अक्सर आप लोग इन सवालों को गलत कर सकते हैं। इन सवालों की दोस्तों पीडीएफ में मिल जाएगी। पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।